नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब के चैनल GO vlogs पे। हमारे सामने विश्लेषण के लिए एक मेल हथेली है और ये अभी अपने देश से बाहर रहते हैं और काफ़ी सालों से जो है वहीं कार्य कर रहे हैं, सर्विस कर रहे हैं। और इनका जो सवाल है वो बिजनेस से संबंधित है, व्यवसाय से संबंधित है कि ये उस नौकरी को छोड़ना चाहते हैं और अपना बिजनेस करना चाहते हैं। क्या उसमें सफल होने की संभावना को इनकी हथेली दिखा रही है, इस पे हम फोकस करेंगे। साथ साथ में हम वर्तमान में ग्रहों की क्या स्थिति है, आपकी हथेली की रेखाएं क्या बता रही हैं, आपकी उंगलियां क्या बता रही हैं, इन सब पे भी जो है हम बात करेंगे, फोकस करेंगे और इसको समझने की और समझाने की भी कोशिश करेंगे। बहरहाल अगर देखा जाए तो बिजनेस के लिए सबसे पहले बुध पर्वत को देखा जाता है, उसकी बड़ी महिमा होती है। साथ साथ में जो कनिष्ठा उंगली है, जो बुध पर्वत से शासित है, बुध ग्रह से, उसको भी देखना बहुत जरूरी होता है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो आपकी जो कनिष्ठा उंगली है ये अच्छी खासी लंबी अवस्था में है और आपकी जो रिंग फिंगर है, जिसको हम सूर्य की उंगली कहते हैं, अनामिका उंगली कहते हैं, उसका जो ये पहला पोरवा है उसके बराबर पहुंच रही है। ये बहुत श्रेष्ठ मानी जाती है। निश्चित रूप से ऐसे व्यक्ति अगर अपने जीवन काल में नौकरी भी करते हैं ना, कहीं ना कहीं उनका माइंड एक बिजनेस माइंड होता है। व्यापार के सफल गुण ऐसे लोगों के अंदर होते हैं। प्रैक्टिकल रूप से आप लोग देखेंगे जिनकी हथेली में ये कनिष्ठा उंगली लंबवत खड़ी होती है या कैसी भी खड़ी होती है और सूर्य उंगली के पहले पूर्व तक पहुंचती है, ये आपको व्यापारी वर्ग के लोग मिलेंगे। अगर नौकरी कर रहे हैं, चाहे वो सरकारी नौकरी कर रहे हैं, चाहे वो प्राइवेट नौकरी कर रहे हैं, ऐसा व्यक्ति उच्च पद का व्यक्ति मिलेगा। किसी काम भी काम को भी कर रहा है, ऐसा व्यक्ति उच्च वर्ग का व्यक्ति होगा, श्रेष्ठ और सफलतम व्यक्ति होगा। ऐसा जो जातक होता है या जातिका होती है, वो अपने बलबूते पर कुछ करने वाले होते हैं। और ये उंगली बता रही है कि ये गुण आपके अंदर सर्वश्रेष्ठतम स्थिति में है, बहुत इस, अच्छी स्थिति में यहाँ पे दिखाई दे रहा है। साथ में अगर हम यहाँ पे देखते हैं, आपकी जो बुध का पर्वत है वो यहाँ पे इतना अनुकूल नहीं दिखाई दे रहा है जितना एक व्यापार के लिए इस ग्रह को होना चाहिए था।
लेकिन ये खूबसूरत बहुत सुंदर है और ये जितना खूबसूरत होता है व्यक्ति की त्वचा जो है उतनी खूबसूरत होता है, व्यक्ति दिखने में बहुत खूबसूरत होता है। और धीरे धीरे ये उभार की स्थिति में आ रहा है, अनुकूलता की स्थिति में आ रहा है। तो आपके लिए अच्छे संकेत हैं कि आने वाले समय में आप व्यापार की ओर जा सकते हैं। आपकी उंगली और आपका जो है मरकरी का माउंट कह रहा है। और जब ये अच्छी स्थिति में आता है और आपका जो सूर्य का पर्वत है और आपका जो भाग्य स्थान है, ये यथावत स्थिति में रहते हैं तो भी चलेगा। लेकिन जो करियर और धन की रेखा है मेन जो है, उसमें परिवर्तन लाना बहुत जरूरी है। आपको जो है चीज़ों में सफलता पूरे रूप से तभी मिलेगी जब आपकी करियर और आपकी धन की रेखा अपने स्थान पे चली जाए या ख़त्म हो जाए, दोनों में से एक चीज़ हो जाए तब जीवन में आपको सफलता मिलेगी। क्या सावधानियां रखनी चाहिए ये जीव करियर और धन की रेखा आने पर मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखिएगा, जब करियर और धन की रेखा अपनी जगह पे आ जाएगी और आपका भाग्य स्थान अपने यथावत स्थिति में आ जाएगा और ये भी अनुकूल हो जाएगा, तो निश्चित रूप से जिस भी काम में आप हाथ डालेंगे उसमें पूरी सफलता अर्जित करेंगे और हर प्रकार की जो परिस्थितियां हैं उनको भली भांति समझने लग जाएंगे। और एक गुण आपके अंदर विशेष रूप से मौजूद रहेगा कि योजना बनाकर चलना, और जो भी कार्य आप प्रारंभ करेंगे कहीं ना कहीं उसको अधूरा न छोड़कर पूरा अवश्य करेंगे, ये गुण भी आपके अंदर आ जाएगा। और अपने को पूरी तरह से व्यक्त करने का गुण भी आपके अंदर बुध की अच्छी स्थिति में आने पर आ जाएगा, ये बात निश्चित है। और फिर मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिरता हासिल होगी अगर बुध आपका भव्य अवस्था में आता है तो। सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है, अगर ये गुण आपके अंदर आ गया तो सेल्स और मार्केटिंग के गुणों में वृद्धि होगी और अपने जो बिजनेस है उसमें आप चार चांद लगा लेंगे। व्यापारिक कार्य में विशेष सफलता की प्राप्ति होगी। तो इसके लिए क्या करना है देखिएगा, अपने खान पान पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा और कुछ यौगिक क्रियाएं हैं, क्योंकि देखिएगा यौगिक क्रियाएं अगर हम करते हैं तो उससे जो हमारी हथेली की नसें हैं ना, इनमें स्पंदन होता है और इनमें स्पंदन होता है तो मन में भी स्पंदन होता है और जो हमारी श्वास है, जो हमारी रक्त चलता है जो है इन कोशिकाओं में, और जो हमारा जो है पंच तत्व है उसमें कहीं ना कहीं जो है स्पंदन होने बैठ जाता है, वाइब्रेशन होने बैठ जाता है और परिवर्तन आने बैठ जाता है, जिसके कारण हाथ की रेखाएं अपनी जगह पे आनी बैठ जाती हैं और जीवन पे अच्छा प्रभाव पड़ना बैठ जाता है। तो योग ध्यान क्रिया मैं आपको विशेष रूप से दूंगा, करने की कोशिश करें। बहुत कम लोग जो है योग ध्यान क्रिया देते हैं, ये बहुत सरल होती है। आप अगर जो है ऐसी जगह है जहां आप पाठ पूजा नहीं कर सकते हैं, दीपक नहीं जला सकते हैं, या आप जो है कुछ सूर्य वगैरह को जल नहीं चढ़ा सकते हैं, मंत्र नहीं पढ़ सकते हैं, तो आप जो है कहीं पे बैठकर भी इन योग और ध्यान क्रियाओं को कर सकते हैं। किसी को नहीं पता चलता है, लेकिन इसका प्रभाव बहुत अच्छा रहता है। तो कहीं ना कहीं बुध पर्वत को सही करने के लिए खान पान पे विशेष आपको फोकस करना होगा। हरी सब्जी है, हरी दालें हैं और हरे फल हैं, आपको इनका ज़्यादा से ज़्यादा खाने में सेवन करना है और तीन महीने तक तो विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, करिएगा, बहुत अच्छा फल आपको मिलेगा। सुबह स्नान करने के बाद या सुबह ब्रश करने के बाद खाली पेट अगर तुलसी का कोई पौधा है तो कुछ दिन तक दो तुलसी के पत्ते का आप सेवन कर लीजिएगा, संडे को छोड़कर। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, छोड़ दीजिए इस चीज़ को। लेकिन हरी सब्जी है, हरे फल है, हरी दालों का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें। और सुबह स्नान करने के बाद चंदन के खुशबू वाला एक परफ्यूम आता है, वो हर जगह मिल जाता है। आप ऑनलाइन भी उस चीज़ को मंगा सकते हैं, कहीं भी, मेरे ख्याल से विदेशों में भी वो बहुत अच्छे रूप में मिल जाता है। तो तीन महीने तक अपने बदन पे लगा लीजिएगा अगर एलर्जी नहीं है तो। और सुबह और शाम माला जप के नहीं, बोल बोल के यथावत स्थिति में अकेले में कहीं पे है और नहीं है तो मन में बोलिएगा। गायत्री महामंत्र का पाठ कर लीजिएगा, चाहे एक बार कर सकते हैं, ग्यारह बार कर सकते हैं, इक्कीस बार कर सकते हैं, इक्यावन बार कर सकते हैं, एक सौ आठ बार कर सकते हैं, बिना माला जपे किसी भी शुभ शुद्ध और साफ स्थान पे बैठ के सुबह और शाम। तो निश्चित रूप से जो है आपको बुध बहुत भव्य अवस्था में आएगा और भव्य अवस्था में जब आएगा तो पूरे व्यक्तित्व को बदल के रख लेगा। आपकी जो बिजनेस आप करना चाहते हैं उसमें बहुत सुंदर जो है फायदा आपको देगा। बहुत सारे गुण हैं इसकी। गायत्री मंत्र नहीं जप सकते हैं तो कोई बात नहीं, योग ध्यान क्रियाएं मैं आपको दूंगा, उन योग ध्यान क्रियाओं को आप कर सकते हैं, उससे बहुत लाभ मिलेगा आपको। लेकिन खान पान के मामले में और दूसरी बात कह रहा हूँ मैं, वो चंदन के खुशबू वाला वो ज़रूर अपने पास कर लीजिएगा। एक हरा रुमाल है, अपनी जेब में या ऑफिस के बैग में रख लीजिएगा, उससे हाथ मुंह गला वगैरह ना पोंछिएगा, केवल सिंबल के तौर पे रख लीजिएगा हरा रुमाल। ये बड़ा कमाल का चीज़ है, ये बहुत कुछ जो है आपके जो बुध ग्रह है उसको मजबूत करने में बहुत सहायक होगा। चलते हैं, देखिएगा अब बात रहती है, अगर आप पहले मैं एक चीज पे आता हूं, करियर और धन की रेखा पे, और बिजनेस करते हैं कि किस क्षेत्र में करेंगे, जब थोड़ा सा जो है चीज़ें ठीक हो जाती हैं तो ये देखिएगा आप सबसे यहाँ पे पुष्ट ग्रह आपका शुक्र दिखाई दे रहा है। जो शुक्राचार्य जी है, अंगूठे के नीचे का पर्वत दिखाई दे रहा है। ऐसा में व्यक्ति विज्ञापन के क्षेत्र में जा सकता है, संगीत है उसका तो संगीत और कला के क्षेत्र में जा सकता है, सजावट संबंधी चीज़ों का व्यापार कर सकता है, रेडीमेड कपड़ों का कारोबार ऐसा व्यक्ति कर सकता है, ब्यूटी इंडस्ट्री में ऐसा व्यक्ति करियर बना सकता है, उसका व्यापार कर सकता है, सोने चांदी वगैरह का व्यापार कर सकता है। शुक्र इस चीज़ का कारक है। तो वर्तमान में अभी तो और ग्रह कोई इतना मजबूत स्थिति में नहीं है, ये भी बैलेंस पूरा नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं है, तो इसमें कहीं ना कहीं आपको फायदा हो सकता है। लेकिन अभी क्या है देखिएगा, यहाँ पे करियर और धन की रेखा आपकी इस तरह से आ रही है, लेकिन यहाँ पे अचानक जीव जो हमारी हृदय की रेखा है उस पे संपन्न हो रही है, आगे नहीं बढ़ रही है। ये वर्तमान समय में आपको बता रही है कि देखिएगा, भावना के वशीभूत होकर जल्दबाजी में आप निर्णय मत लें। अगर आपने जल्दबाजी में निर्णय ले लिया तो उसका नुकसान आपको झेलना पड़ेगा और जो आपकी डेवलपमेंट है, आपकी प्रोग्रेस है, वो पूरे रूप से जो है बाधित हो जाएगी। फिर उस डेवलपमेंट को पाना, उस प्रोग्रेस को पाना कठिन हो जाएगा। और करियर और धन की रेखा यहाँ पे दूसरी बात ये कह रही है करियर और धन की रेखा कि कहीं ना कहीं ऐसे लोगों का जो काम है वो विलंब ज़्यादा देता है, कार्यों में रुकावटें ज़्यादा आती हैं और जो वास्तविक ग्रोथ होनी चाहिए थी, जो विस्तार और फैलाव होना चाहिए था, उसमें वो पूर्णता नहीं आती है। और व्यक्ति कई बार जो है जल्दबाजी में फैसला ले लेता है, जिसके कारण उसको नुकसान झेलना पड़ता है। तो इस समय जो है बिना सोचे समझे, बिना रिसर्च किए किसी चीज़ में भी न घुसे। आप पहले उस चीज़ का पूरा रिसर्च कर ले, पूरा देख लें, अपना पूरा बजट बना लें, पूरी तरह से मार्केटिंग का आप ज्ञान अर्जन कर लें और तब जाके जो है आप किसी चीज़ में घुसे। अन्यथा आपने भावना के वशीभूत होकर, भावनाओं में बह के अगर जो है चीज़ों को कर लिया तो ये नुकसान देगी। और करियर और धन की रेखा जब संपन्न होती है, अच्छी होती है, तो कम से कम साढ़े तीन साल का या ढाई साल का समय लेता है। तो आपको कहीं ना कहीं अपने करियर और धन की रेखा को ठीक करना है योगिक क्रियाओं द्वारा।
ये जरूर करना, चाहे आप किसी भी धर्म को, किसी भी पंथ को मानते हैं, अपने हिसाब से करना। योगिक क्रियाएं आपके अपने हिसाब से होती हैं भाई, हाथ रगड़ना और जो है श्वास का प्रश्वासन करना, कुछ और चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें, लेकिन वो एक हिसाब से दिया जाता है। वो अगर आप करेंगे तो निश्चित ही जो है आपको फल मिलेगा उसका, क्योंकि आपकी सारी पंचभूत क्रियाएं उसमें आ जाएंगी, ठीक है ना। तो इस चीज़ का आप विशेष ध्यान रखें, भावना के वशीभूत होकर चीज़ें ना करें। और करियर और धन की रेखा जो स्पष्ट जा रही है वो पचासवें वर्ष तक जा रही है, उसके बाद कहीं ना कहीं वो विलुप्त हो रही है। उसके बाद का जीवन कैसा रहेगा इसके लिए आपको सोचना है। तो ऐसा नहीं है यहीं पे रहेगी, ये आगे बढ़ेगी, लेकिन आपको इसके लिए जो है मेहनत करना है, केवल जो है समय का इंतजार नहीं करना है, इस बात का आप ध्यान रखें। और आपका अंगूठा भी देखें आप तो फर्स्ट पोरवा आपका काफ़ी छोटा है, सेकंड पोरवा जो है इससे काफ़ी बड़ा है। ये इस बात की ओर संकेत कर रहा है कि आपको विशेष सावधानी रखनी है। एक तो जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं लेना है, जल्दबाजी निर्णय लेने के चक्कर में नुकसान हो सकता है और कहीं ना कहीं फिर संघर्ष का सामना आपको करना पड़ सकता है। निर्णय लीजिएगा, योग बन रहे हैं आपके जो है उसके व्यापार के, लेकिन कहीं ना कहीं जो है सात आठ महीने आप थोड़ा इंतजार कर लीजिएगा, उसके बाद ही जो है पूरी रिसर्च करके उस चीज़ में पहुंच जाइएगा। अभी बहुत बड़ी योग नहीं बन पा रहे, क्योंकि उंगली तो अच्छी है, ये भी ऊपर की ओर आ रहा है, लेकिन पूर्ण रूप में नहीं है। दूसरी बात अगर हम यहाँ पे देखते हैं, जो आपका मन का कारक है, जिसको हम चंद्रमा कहते हैं, मून का माउंट, ये अनबैलेंस अवस्था में है। तो इस समय जो निर्णय लेंगे वो भावुक होके लेंगे, भावनाओं में बह के निर्णय ले सकते हैं, क्योंकि चंद्रमा अनबैलेंस होता है तो हमेशा मन को गड़बड़ रखता है, मानसिक परेशानी से व्यक्ति को ग्रसित रखता है। और उसके साथ साथ अगर शुक्र भी जो है बहुत ज़्यादा फूल जाए और इसमें छोटी छोटी इस प्रकार की लकीरें आ जाए जैसे आपकी हथेली में दिखता है, और चंद्रमा भी इस तरह से हो जाए, तो ये वर्तमान जीवन को बताता है कि वर्तमान जीवन में कहीं ना कहीं मन गड़बड़ रहेगा कुछ समय तक, मानसिक परेशानी से ग्रसित होंगे, किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा डीपली सोच भी रहे होंगे और जिस कारण चिंता का भाव भी आ रहा होगा, और बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी कहीं ना कहीं जो है वो पूर्णता आपको नहीं दिखाई दे रही है जो होनी चाहिए थी।
ठीक है ना। और कहीं ना कहीं सुख की वो प्राप्ति नहीं होती हुई दिखाई दे रही जो पूर्ण सुख आपको मिलना चाहिए था, चाहे वो शारीरिक सुख है, चाहे वो मानसिक सुख है, चाहे वो दाम्पत्य जीवन का सुख है, चाहे वो पारिवारिक सुख है, कोई भी एक सुख में कमी को जो है इस प्रकार की चीज़ें देती है। और ऐसे में व्यक्ति भावुक स्थिति में ज़्यादा आता है, भावुक हो जाता है या इमोशनली परेशान हो जाता है। और चंद्रमा इस प्रकार से अनबैलेंस हो तो कहीं ना कहीं मन अच्छा नहीं रहता है, मन भटकता है, काम में मन नहीं लगता है, कभी मन इधर जाता है, कभी उधर जाता है, कभी व्यक्ति ये करना चाहता है, कभी वो करना चाहता है, कभी बोर हो जाता है एक ही चीज़ को करने से, वो रुचि नहीं रह पाती, मनी मन नहीं लगता काम में। और मन से सीधा जुड़ा हुआ होता है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम। अगर मन सही नहीं होगा तो कहीं ना कहीं कभी-कभी पेट में भी दिक्कत आएगी, पेट भी थोड़ा खराब होने बैठ जाएगा, पेट सही नहीं रहेगा। और कहीं ना कहीं जो है माँ का जो सुख होता है उस सुख में थोड़ी कमी आती है, या तो व्यक्ति दूर रहता है या माँ के साथ जो है कहीं ना कहीं जो है वो तालमेल नहीं हो पाता है। किसी न किसी प्रकार परिस्थितियां ऐसी आती हैं कि माँ का सुख व्यक्ति को कम मिलता है, प्राप्त नहीं हो पाता है। और चंद्रमा इस प्रकार से हो तो ये शरीर का जो हार्मोनल सिस्टम है उस पर बहुत ज़्यादा असर डालता है, जिसके कारण कहीं ना कहीं नींद आने में दिक्कतों की संभावना को ये बढ़ाता है, बढ़ जाती है। जो क्रिएटिविटी है, जो व्यक्ति सोच रहा होता है, योजनाएं बना रहा होता है, वो प्रैक्टिकल रूप से उभरनी थोड़ी मुश्किल हो जाती है। तो मैं जो आपको क्रियाएं दूंगा, वैसे रियल में कहें तो 18 महीने तक जो ग्रह नक्षत्र हैं वो इसी रूप में बैठे हैं। कम से कम एक डेढ़ साल आप रुक जाइएगा, त्वरित निर्णय मत लें। 18 महीने के बाद अगर आप डिसीजन लेते हैं, बिजनेस में आते हैं, तो आपको बड़ा फायदा होगा। और तब तक आप बहुत कुछ देख चुके होंगे, समझ चुके होंगे, और जो डिसीजन लेंगे वो करेक्ट निकलेगा। और जब वो करेक्ट निकलेगा तो निश्चित रूप से जो है आप बहुत आगे जाएंगे। और एकदम आपने नौकरी छोड़ दी या कोई ऐसा डिसीजन ले लिया त्वरित रूप में तो नुकसान हो सकता है। तो अभी जो है चंद्रमा भी अच्छा नहीं है, अभी आपका बुध भी उस रूप में नहीं आया है, और विशेषतर करियर और धन की रेखा अभी उस और इशारा नहीं कर रही है। चीजें अच्छी हैं, चलती रहेंगी, लेकिन 18 महीने तक कुछ कुछ ग्रह नक्षत्र जो है यहाँ पे अनबैलेंस रूप में है। ये कह रहे थोड़ा रूटीन बदल दीजिएगा अपना, जो हमारी भारतीय परंपरा है उसके अनुसार थोड़ा अपने को ढालने की कोशिश करें, चाहे कहीं भी हो आप, बहुत सुंदर जो है जीवन में रहने वाला है। अब यहाँ पे देखिएगा, दूसरा क्या है, अंगूठा ये भी बता रहा है कि कहीं ना कहीं व्यक्ति जो है सुखद जीवन जीने की चाह रखने वाला है और आप कहीं ना कहीं सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील भी हैं, तार्किक भी हैं, हर विषय पे अपने तर्क रखने में आपको माहिरता हासिल है और तर्क ही नहीं रखते, मेहनत भी करते हैं, प्रयत्न भी यहाँ पे बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अगर सूर्य की उंगली देखें जिसको रिंग फिंगर कहते हैं, वो रिंग फिंगर पूरी तरह से झुक रखी है, कर्व ले रही है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। देखिएगा जब ये कहीं ना कहीं कर्व लेती है ना, तो व्यक्ति के अंदर इच्छाओं का अंबार लगा लेती है। व्यक्ति के अंदर इच्छा होती है विस्तार पाने की, यश पाने की, ग्रोथ पाने की, नेम और फेम पाने की, दबे रहने की इच्छा समाप्त हो जाती है। तो ये इच्छाएं ये वर्तमान समय में दे रहा है। शनि की उंगली देखें, ये हल्के रूप से इसकी तरफ मुड़ रही है, झुक रही है, हल्का कर्व ले रही है। शनि के नेगेटिव गुणों में वृद्धि हो रही है। देखिएगा सहजता से, सरलता से एकदम कहीं अचानक कोई चीज मिलनी असंभव है। आपको जो भी मिलेगा वो केवल और केवल अपनी मेहनत और अपने पुरुषार्थ के बल पे मिलेगा। इस चीज को आप भली भांति समझ लें। जो भी आप जीवन में मिलेंगे, कितना ऊंचाई पे आप जाएंगे, चाहे देश के विदेश के शीर्ष स्थान पे भी अगर जा सकते हैं, आप टॉप लेवल तक भी जाएंगे, तो भी केवल और केवल अपने मेहनत के बल पे, अपने मानसिक शक्ति के बल पे और अपने पुरुषार्थ के बल पे जाएंगे। हाँ, ये चीज़ जरूर है कि कुछ ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में सफलता आपको मिलेगी, ठीक है ना। और ये कहीं ना कहीं दौड़ धूप को भी बताता है, ट्रेवल को भी बताता है कि व्यक्ति को कभी-कभी ज़्यादा करना पड़ता है और बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने पे ही सफलता मिलती है। हाँ, आपका जुपिटर की उंगली है, ये इस प्रकार से झुक रखी है और ये भी मिडिल फिंगर की तरफ है। ये अच्छा, इसका झुकाव अच्छा है, श्रेष्ठ है। ये श्रेष्ठ इसलिए है कि ये जुपिटर की माउंट पे बनने वाली फिंगर है और जब ये कर्व लेती है मिडिल फिंगर की तरफ तो व्यक्ति के अंदर धार्मिक भावनाएं अच्छे रूप में होती है। व्यक्ति कहीं ना कहीं जो है, आ, अगर इसको कहें दयालुता व्यक्ति के अंदर आती है, परोपकार की भावना रहती है और अपने धर्म के अनुसार ईश्वर में, ऊपर वाले में बहुत बड़ा विश्वास व्यक्ति का रहता है, अडिग विश्वास रखता है व्यक्ति, तो ये अच्छी चीज है। दूसरी यहाँ पे देखें तो सूर्य उंगली से हल्के रूप में जो है अगर इसको देखते हैं इसको ये हल्के रूप में बड़ी है, थोड़ी सी है लेकिन हल्की लंबी है। ये बहुत अच्छा संदेश दे रहा है, आपके अंदर ये कार्यकुशलता के गुण देती हुई दिखाई दे रही है। आप कार्यकुशल हैं, कार्यकुशलता के गुण आपके अंदर बहुत अच्छे हैं और साथ साथ में व्यवहारिक भी है, लेकिन कहीं ना कहीं स्वाभिमानी है और स्वाभिमानी के साथ साथ औरों पर शासन करने की जो इच्छा है ना, वो प्रबल रूप लेती हुई दिखाई दे रही है। लीडरशिप की क्वालिटी कि किसी के अंडर में जो है अब नहीं, बस अब अपना जो कुछ है मालिक बन के रहना है, क्योंकि व्यवहार भी अच्छा है, कार्यकुशलता भी अच्छी है, स्वाभिमान की भावना भी है, लीडरशिप के गुण भी दे रही है ये। तो ये चीज़ें इसलिए आपकी हो रही है। और साथ में ये उंगली है लंबी अच्छी खासी, तो ये कहीं ना कहीं आपके अंदर क्या दे रही है, व्यापार के गुण दे रही है, उच्च वर्ग का व्यक्तित्व के गुण दे रही है, श्रेष्ठ और सफलता के गुण देती हुई दिखाई दे रही है और अपने बलबूते पर कुछ करने वाला व्यक्तित्व दे रही है। तो ये उंगलियां मिलके कहीं ना कहीं आपको जो है बहुत ज़्यादा फोर्स कर रही है। अगर आपके पर्वत भी अगर अनुकूल होते तो निश्चित रूप से आप तुरंत अपने व्यापार में घुसते और बहुत आगे पहुंच जाते, लेकिन 18 महीने तक कहीं ना कहीं इनको साधना है आपको, तब तक नौकरी करें, उसके बाद तुरंत अपने व्यापार में जाएं और जो ग्रह उस समय मजबूत हो उसके अनुसार आप व्यापार कर सकते हैं, ठीक है ना। अभी तो शुक्र है, शुक्र के अनुसार हमने बता दिया क्या करना है, लेकिन उसके बाद आप उस रूप में कर सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो जो आपकी हृदय की रेखा है इस तरह से जो है यहाँ पे जाती हुई दिखाई दे रही है और कहीं ना कहीं जो है ये बृहस्पति पे टच कर रही है, मानी बिल्कुल प्रारंभिक भाग पे, आगे नहीं जा रही है। तो कहीं ना कहीं वर्तमान समय में केवल स्वार्थ की भावना ज़्यादा आ सकती है, अपने बारे में ज़्यादा सोच सकता है व्यक्ति, बाकी बारे में कम, क्योंकि परिस्थिति ऐसी है कि अपने बारे में ही। और सुबह उठते ही सबसे पहले धन कैसा कमाया जाए, शारीरिक प्रक्रिया पे ध्यान देना, अपनी पर्सनालिटी को कैसे निखारा जाए, और कहीं ना कहीं कामुकता पे भी व्यक्ति ध्यान देता है। तो ये चीज़ें भी यहाँ पे निखर के आ रही हैं, अपने को सफल कैसे बनाया जाए, क्या ऐसा किया जाए, तो उन पे ज़्यादा ध्यान जाता हुआ आपकी हृदय रेखा की तरफ यहाँ पे दिखाई दे रही है। और एक ये यहाँ पे दिख रहा है, ये अच्छे गुण है, कहीं ना कहीं बता रहा है कि ग्रहों के अच्छे होने पे जिस काम में हाथ डालेंगे उसमें पूरी सफलता अर्जित करेंगे और हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला व्यक्तित्व रहेगा और योजना बनाकर चलना आपका विशेष गुण रहेगा। लेकिन कहीं भी किसी के कहने पे आके या भावना में आके जल्दबाजी में निर्णय लेके कुछ ऐसा कार्य मत कीजिएगा जो दो नंबर का हो, जिसमें बहुत पैसा आने की संभावना हो। आएगा कुछ समय तक, लेकिन फिर ऐसी स्थिति आ जाएगी कि चीज़ें गड़बड़ हो जाएंगी और ये आपको रसातल में पहुंचा देगा। तो इस चीज़ का भी जो है विशेष ध्यान रखिए, ऐसा कोई कारोबार ना करें। आजकल ऑनलाइन बहुत ज़्यादा का, कारोबार है ऐसे और व्यक्ति करते हैं और एक बार फंस गया अपना सारा कुछ लगा के फिर उभर नहीं पाता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। मस्तिष्क रेखा आपकी देखा जाए तो इस प्रकार से जाती हुई दिखाई दे रही है, बहुत सुंदर है। बौद्धिक स्तर आपका गलत नहीं है, बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है और विवेकवान व्यक्तित्व भी है। आप अपने विवेक से हर समय कुछ ना कुछ सकारात्मक सोचते रहते हैं, सुंदर जीवन के काल के लिए योजनाएं बनाते रहते हैं और जो भी काम करते हैं उसमें मस्तिष्क का बहुत ज़्यादा प्रयोग करते हैं, अपने विवेक का अच्छा खासा प्रयोग करते हैं और क्रिएटिव भी है। हाँ, एक रेखा यहाँ से निकलकर ऊर्ध्व मंगल पे जा रही है। ये थोड़ा सा क्षण भंगुर गुस्सा कभी-कभी व्यक्ति के अंदर देता है। हाँ, विशेषकर तब जब ये ज़्यादा उठ जाए। अगर ये ज़्यादा उठता है, अभी नहीं है, अभी ये अच्छे भाव में है, लेकिन ये है और ये ज़्यादा उठ जाता है तो फिर जो है बात बात पर गुस्सा आना, सहनशीलता की कमी होना, इस चीज़ की संभावना भी ज़्यादा बढ़ा देता है। क्योंकि पराक्रम के साथ मस्तिष्क जब मिलता है तो चीज़ें बिखेर लेता है, संतुलन की भावना व्यक्ति के अंदर से गायब हो जाती है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा, अपने मंगल को जो है दुरुस्त रखना होगा हमेशा और करियर और धन की रेखा को ठीक रखना होगा। एक अच्छी चीज़ है कि आपकी जीवन की रेखा इस तरह से आती हुई और यहाँ धीरे धीरे पीछे की ओर जा रही है। ये जीवन में सबसे श्रेष्ठ जीवन की रेखा कही जाती है। एक तो ऐसा व्यक्ति अपने परिवार के प्रति बहुत केयरफुल रहता है, समर्पण की भावना रखता है। दूसरी बात है, ऐसा व्यक्ति निरंतर उन्नति करता है। बीच-बीच में थोड़ी सी अगर अनबैलेंसता आ भी जाए फिर भी उस चीज़ को पकड़ लेता है समय रहते। तो ये चीज़ें यहाँ पे बहुत कमाल की दिखाई दे रही है। यहाँ पे अगर देखें तो एक त्रिभुज भी जो है बनता हुआ दिखाई दे रहा है, अभी पूरा नहीं बना लेकिन त्रिभुज भी बन रहा है। कहीं ना कहीं आपको जब ये स्पेशल बन जाएगा सुंदर बन जाएगा, स्पष्ट हो जाएगा, तो ये संभावना बढ़ा लेगा अचानक धन की प्राप्ति करने का, अपनी ही कमाई हुए पैसों से, अपने ही इन्वेस्ट किए हुए पैसों से, या लॉटरी वगैरह के माध्यम से, या कोई ऐसी चीज आ जाए जो अचानक बहुत बड़ी मात्रा में धन की प्राप्ति करवाए। तो ये चीज यहाँ पे दिखाई दे रही है, लेकिन अभी पूर्ण नहीं बनना तो इसका कोई फलादेश नहीं होता है। जब ये पूर्ण बन जाएगा त्रिभुज तो त्रिगुणात्मक फल देगा, स्पष्ट बन जाएंगे ती, तीनों भुजाएं तब। दूसरी बात अगर यहाँ पे देखते हैं, ये दूसरी रेखा यहाँ पे है, ये जो है रेखा यहाँ पे, रेखाएं अच्छी उभर कर आ रही है। जहाँ संपत्ति की रेखा आ रही है, स्वास्थ्य की रेखा आ रही है, जहाँ जो है धन की रेखा आ रही है, ये सभी रेखाएं उदयमान स्थिति में है। लेकिन अभी जो है बहुत सारी रेखाएं इनको भ्रष्ट कर रही है, तो कोई ना कोई चिंता कुछ समय तक लगी रहेगी और कोई ना कोई संघर्ष बना रहेगा, थोड़ा कंफ्यूजन और दुविधा भी बनी रहेगी तकरीबन कुछ समय तक, एक डेढ़ साल तक। उसके बाद चीज़ें आपके अंडर में पूरी तरह से आती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। यहाँ पे सभी चीज़ हमने ज़्यादातर देख ली है, इसको भी मैंने बता दिया है इन दोनों को कि क्या-क्या हिसाब किताब है इनका। मंगल अगर हम देखते हैं तो देखिएगा मंगल में जो है एक मंगल की रेखा उभर कर आ रही है, अभी पूरी तरह नहीं है, लेकिन अगर ये उभर की पूरी तरह से आ जाती है, अभी उदयमान स्थिति में है, लेकिन जब ये पूरी तरह से उभर कर आ जाएगी आपको दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलेगा और जो ऊपर वाली की कृपा है उसका बहुत अच्छा फायदा आपको होगा और आप में अच्छी विद्या का और अच्छी प्रतिभा का और तीव्र बुद्धि का सृजन होगा। आपके अंदर सोचने और समझने की शक्ति गजब की हो जाएगी इस रेखा के पुष्ट होने पे, और ऐसा व्यक्तित्व निश्चित तौर पे होगा कि जीवन काल में कोई भी एक निर्णय आप ले लेंगे तो कोई भी कभी भी तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। और जो डिसीजन लेंगे जब तक उस उद्देश्य की पूर्ति नहीं होगी तब तक उस लक्ष्य की पूर्ति नहीं होगी, तब तक विश्राम नहीं लेंगे, लक्ष्य की पूर्ति करके ही दम लेंगे, ऐसा व्यक्तित्व आएगा। और इतना सुंदर और अच्छा खासा प्रभावशाली व्यक्तित्व आपका ये रेखा देगी कि चमत्कार आप उसको मानेंगे कि जीवन में वास्तव में जो है कुछ चमत्कार हुआ है। ये रेखा आपकी बहुत सुंदर है। जहां अचल संपत्ति का आपको लाभ मिलेगा वहां आपके व्यापार में ये चार चांद लगा लेगी। ये रेखा बहुत अच्छी है। और अगर हम यहाँ पे देखें तो इन रेखाओं से यहाँ पे निश्चित तौर पे जो है कई जो है यहाँ पे प्रॉपर्टी के योग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। मंगल पे बहुत अच्छे योग प्रॉपर्टी के बन रहे हैं आपके। और जीवन काल का अगर देखें 45 से लेके 48वें वर्ष के बीच तो अच्छे खासे योग हैं। पहले तो 45वें वर्ष में, नहीं तो जो है 48वें वर्ष तक कभी भी जो है अच्छी खासी प्रॉपर्टी आपको हाथ लग सकती है या प्रॉपर्टी से लाभ की संभावना को ये बताता है। हो सकता है आप प्रॉपर्टी बेच दें और अच्छा खासा पैसा कमा लें, हो सकता आप खरीद लें और उसमें जो है अच्छा खासा फायदा आपको हो जाए। तो 45 से लेके 48वें वर्ष के बीच में बहुत अच्छे योग प्रॉपर्टी के आपके बन रहे हैं। तो ये चीजें आपकी हथेली में बहुत सुंदर है। ग्रह स्थिति अगर देखें तो दोनों मंगल आपके अच्छे भाव में है, तो पराक्रम भी है और संतुलन भी है और एनर्जेटिक स्वभाव भी आपका यहाँ पे इसके कारण दिखाई दे रहा है। यहाँ पे बृहस्पति देखें थोड़ा नीचे की ओर झुक रहा है हल्के रूप में, तो परिवार को लेके कोई ना कोई चिंता कुछ समय तक बनी रह सकती है। और यहाँ पे बहुत उठ रहा है तो अच्छे खाने पीने की जो है चाह बहुत ज़्यादा रह सकती है। और वैसे अभी बृहस्पति जो है थोड़ा साधारण भाव में है, इनको ठीक करना बहुत ज़रूरी है। हाँ, शनि का अगर हिसाब किताब देखें यहाँ पे बहुत ज़्यादा उठ गया है, यहाँ पे बैठ गया। जब ये उठता है तो एक तो सुबह उठने में जो है कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो आलस्य की प्राप्ति करवाता है, कहीं ना कहीं बेवजह की चिंताएं तनाव व्यक्ति के अंदर देना शुरू कर लेता है, या कोई ऐसी वजह पैदा कर लेता है जिससे व्यक्ति हमेशा तनाव में रहे। ये इस प्रकार से जो है बहुत ज़्यादा बैठ जाता है तो व्यक्ति को इस्तेमाल करवाता है और कभी-कभी अगर व्यक्ति तीव्रता से निर्णय ले ले तो धोखा भी दिलवाता है। तो थोड़ा सा जो है कामों में अड़चन वगैरह दे देता है, या कोई व्यक्ति ऐसा डिसीजन ले लेता है जिसके कारण उसको जो है अपने पूरे डेवलपमेंट को, प्रोग्रेस को अवरुद्ध करना पड़ता है। तो शनि की तरफ थोड़ा ध्यान रखने की यहाँ पे आवश्यकता दिखाई दे रही है। सूर्य की स्थिति देखें तो सूर्य भी कहीं ना कहीं यहाँ पे डाउन स्थिति में है। वर्तमान समय में जितना आप प्रयास कर रहे हैं वो प्रयास पूरे रूप से सफल होते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं। सूर्य के कमजोर होने के कारण जो मेहनत आप कर रहे हैं, जो आप प्रयास कर रहे हैं, जो आप परिश्रम कर रहे हैं, उसका पूरा श्रेय, पूरा क्रेडिट जिस रूप में मिलना चाहिए तो वो नहीं मिल पा रहा है। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, जो आपकी सोच है, उस रूप में जो है चीज़ें निखर के नहीं आ रही हैं, उभर के नहीं आ रही हैं। वर्तमान समय में नौकरी कर रहे होंगे तो वो ग्रोथ वास्तव में नहीं मिल पा रही है जिसके आप हकदार हैं। व्यापार कर रहे हैं या प्रयास कर रहे हैं तो उसमें वो विस्तार, वो फैलाव और वो यश और कीर्ति नहीं मिल पा रही है जो वास्तव में मिलनी चाहिए। कुल मिला के बात करें, आपकी जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ पूर्ण रूप से तालमेल में नहीं है, जिसके कारण वर्तमान में जो चीज़ें होती हैं, शारीरिक स्वास्थ्य होता है, खुशहाली होती है, उत्साह होता है, ऊर्जा होती है, जो व्यक्ति के साथ हमेशा बने रहते हैं, उसमें हल्का कहीं ना कहीं कमी रहती है, जिसके कारण एक सहजता से, सरलता से जीवन जो है व्यतीत करना थोड़ा सा अनबैलेंस हो जाता है। तो सूर्य को भी हमें भव्य करना होगा, इस ओर ध्यान देना है। बाकी हमने सभी चीज़ों का जो है यहाँ पे विश्लेषण करके आपको बता दिया है। देखिएगा, कुल मिला के बात करें कम से कम एक डेढ़ साल तक, उसके बाद ही आप अपने व्यापार में जाएं। व्यापार के बहुत अच्छे योग बन रहे हैं, लेकिन एक डेढ़ साल के बाद सुंदर योग बन रहे हैं। अभी आपने जल्दबाजी में कोई निर्णय ले लिया और भावना के वशीभूत होकर कोई निर्णय ले लिया तो गलत साबित हो सकता है, जिसके लिए आपको जो है पछताना पड़ सकता है। तो कहीं ना कहीं चंद्रमा है, शुक्र है, शनि है, सूर्य है, बुध है, वो उस रूप में नहीं दिखाई दे रही है और विशेष रूप से करियर और धन की रेखा को आपको स्पष्ट और सही करना है। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।